परिचय। सचिन अपने दोस्तों के साथ अपना जन्मदिन मना रहा है। उसकी माँ बच्चों के लिए आइसक्रीम मंगाना चाहती हैं। इसीलिए वह उनकी संख्या गिनने में व्यस्त हैं। वो नहीं चाहती कि कोई भी बच्चा छूट जाए। बच्चों, आपने अभी देखा कि गिनती कैसे हमारी सहायता करती है। इस अध्याय में आप गिनती के विषय में जानेंगे। आओ सीखें। एक से बीस तक गिनना। दस वस्तुओं के समूहों को गिनना। अंडों को गिनना। जहाँ अंडों से भरी एक टोकरी है। आओ इसमें रखे अंडों को गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ और दस। टोकरी में दस अंडे हैं। यहाँ अंडों से भरी एक और टोकरी है। आओ हम आगे गिनते हैं। ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस। हमारे पास कुल बीस अंडे हैं। आओ खेलें। छड़ियों को गिनें और गिनकर सही गिनती वाला बटन दबाएँ। सेबों को गिनना। आप अंडों को गिनना सीख चुके हैं। आओ अब हम देखते हैं कि क्या आप प्लेट में रखे सेबों को गिन सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस और पच्चीस। प्लेट में पच्चीस सेब हैं। आओ खेलें। मोतियों को गिनें और गिनकर सही गिनती वाला बटन दबाएँ। संख्याओं का अक्षर विन्यास यानी स्पेलिंग। आओ हम संख्याओं के अक्षर विन्यास को जानें। यहाँ कुछ चॉकलेट हैं। आओ हम इन्हें गिनते हैं और बक्से में इकट्ठा करते हैं। ये पहली चॉकलेट है। ये अब बक्से में जाती है। ये गई एक। ये है दूसरी। ये भी बक्से में जाती है। ये गई दो।
ये गई तीन, गई चार, ये गई पाँच, गई छह, ये गई सात, ये गई आठ, ये गई नौ, ये गई दस, ये गई ग्यारह, ये गई बारह, ये गई तेरह, ये गई चौदह, ये गई पंद्रह, ये गई सोलह, ये गई सत्रह, ये गई अठारह, ये गई उन्नीस और ये गई बीस। दस के समूह। पेंसिल के इस बंडल को देखो। इस बंडल में दस पेंसिलें हैं। दस वस्तुओं का एक समूह दहाई कहलाता है। यहाँ एक और बंडल है। इसमें भी ऐसी ही दस पेंसिलें हैं। इस तरह हमारे पास दो दहाई हैं। यहाँ पेंसिलों के कुछ और बंडल हैं। हर एक बंडल में दस पेंसिलें हैं। आओ हम गिनते हैं। तीन, चार, पाँच। इस तरह हमारे पास पाँच दहाई हैं। आओ खेलें, गिनती करें और सही गिनती वाला बटन दबाएँ। चित्र में कुल कितने दहाई हैं? हमने क्या चर्चा की? हम एक से गिनती शुरू करते हैं। दस वस्तुओं का एक समूह दहाई कहलाता है।